सुनि सुत बजलन के से रिशाना पठे सिमेग नाद बलबाना मारे सिजन सुत बांद स्ताही देखिये कप ही कहा कर आई चला एंद्र जित अतुनित जोधा बौंधु निधन सुन उपजा क्रोधा कट गेठादा दुन भट आबा कट कटाई गरजार जाबा अपि विशाल कर एक उपारा मीरा थे के इन्ह रंके से कुमारा रहे महा भट पाके संगा गई गई कप मर दैनिज अंगा तिनही निपाते ताहे सन बाजा धिरे जुगर मानाओं कज राजा मुठ का मारी चला कर जाई ताहे एक छन पुण छाई पुठ बहोरी तिनही बहु माया जीतिन गाई प्रभंजन जाई राम हो अर्थ तहि साधा कप मन के निविचार जान बाम सर्वान महिमा मिटाई अपार सियावरे राम संग संकत पुमा जैज सीता राम जैज राधिर स्याँ पुत्र का बद सुनकर राबन क्रोधित हो उठा और उसने अपने जेट पुत्र बलवान मेखनाद को भेजा उसने कहा कि हे पुत्र मारना नहीं उसे बांध लाना उस मंद्र को देखा जाए कि कहां का है इंद्र को जीतने बाला तुल्निय युद्धा मेखनाद चला भाई का मारा जाना उसे सुनकर क्रोधाया हनमान जी ने देखा कि अब की भायानक युद्धाया है तब उए कट-कटा कर गर्जे और दोडे उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्रिक्ष उखार लिया और उसके प्रहार से लंकेस्वर रावन के पुत्र मेखनाद को बिना रत का कर दिया रत को तोर कर उसे नीचे पटक दिया उसके साथ जो बड़े बड़े जुद्धा थे उनको पकरक पकर कर हनमान जी अपने सड़ी से मसलने लगे उन सब को मार कर फिर मेखनाद से लड़ने लगे लड़ते हुए वे ऐसे मालुम होते थे मानों दो गदराज स्रेश्ट हाथी भिर गये हो हनमान जी ने उसे एक हुशा मार कर ब्रिक्ट पर जा चड़े उसको छन भर के लिए मुर्चा आ गई फिर वह उठकर उसने बहुत मया रची परंतु रावन के पुत्र उससे जीते नहीं जाते अंत में उसने ब्रह्मसर का ब्रह्मास्त्र का संधान प्रयोग किया तब हनमान जी ने मन में बिचार किया कि यदि ब्रह्मास्त्र को नहीं मानता तो उनकी अपार महिमा मिट जाएगी बोरिये पबंसुत हनमान की जै